अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटे जाने। तस्वीरों को और फिर उस अनरोध को याद कीजिये जिसमें भीड इकठी ना करने की अपील पीएम मोदी ने की थी। लेकिन मोदी की अपील का जनाजा हाथ में घंटा और साथ में हुजूम लेकर पीली भीड के जिला दिकारी और पुलिस इदिक्षक ने ही निकाल दिया ज जो तमाम परिशानियों को दरकिनार कर सेवा में लगे हैं लेकिन धन्यवाद की चक्कर में जिला दिकारी और पुलिस अधिक्षक ने परिशानियों का इंतिजाम कर डाला। ऐसे में फिर उठी विरोध की आवाज और पीली भीड के सांसद वरुन गांदी ने टूइट कि प्रविया है तसा जिला दश्वाजपा वह यह चिंता हुई है कि यह जनपत इस्तरी अधिकारी भारती जंता पार्टी और योगी जीकित सरकार की बजनामी करने के लिए यह सब कर रहे हैं तो उनको भी चिंता हुई तो जिला दश्वाद्च की चिंता और बढ़ो गांद की का ट्विट से मैं भी अपने को संबद्ध करता हुआ वैसे तो पहले से ही मैं उनके बहुत सारे घोतालों भष्टाचार की सिकायते करता हुई जिन पर मानी मुखमंदी ने इने को बार कारवाई करने के लिए आस्वस्ट किया है लेकिन कारवाई में बिलम होने के करण जनता में फड़ा संदेशा अच्छा नहीं जा रहा है इसलिए मैं मानी मुखमंदी से फिर मिलूंगा और उनसे आगरे करूंगा कि जसी गरता इस कारवाई में की जाने चाहिए एक तरफ कोरोना का कहर बर्पा है पीम लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग की अपील कर रहे हैं और पीली भीत के इंतजामिया हाथों में घंटा लेकर पीम की अपील का ही घंटा बजाने में लगे हैं ऐसे में सवाल इस बात का है कि जोश जरूरी है लेकिन होश अगर खो ज जाय तो जोश जी का जजजाल बन जाता है पढ़े लिखे अनपड़ों जैसी हरकतें करने लगते हैं और अनपड़े इस बरताव पर मजे लेते हैं जो पीली भीत में इस वक्त हो रहा है ऐसे में जरूरी है कि अधिकारी इस घटना से सबक लें और सियासत को खुश करने के चकर में आवाम और समाज की सेहत के साथ खिल पाड़ ना करें पिली भी से मीडिया हलचल के लिए आशुतोष मिश्रा की रिपॉर्ट